कोरोना वायरस का टीका बनाने की दौड़ में आगे चल रही कंपनियां दिसंबर के अंत तक सत्तर से पचहत्तर करोड़ खुराक तैयार कर सकती हैं। ये दुनिया की करीब दस फीसदी आबादी की टीकाकरण के लिए पर्याप्त होगा। टीके की दौड़ में अमेरिकी company Moderna, Johnson and Johnson, British company AstraZeneca, रूस का गमेलिया रिसर्च इंस्टीट्यूट और चीन की सिनोवैक शामिल हैं। जर्मन कंपनी बायोनटेक के साथ टीका बना रही फाइजर ने भी शुक्रवार को कहा कि वह टीके के परीक्षण के नतीजे अक्टूबर के अंत तक समीक्षा के लिए नियामक एजेंसी को सौंप सकती है। अगर मंजूरी मिलती है तो दिसंबर तक वह दस करोड़ खुराक भी तैयार कर लेगी। विशेषज्ञों का कहना है कि अक्टूबर के लक्ष्य से फाइजर भी सबसे तेज टीका तैयार कर रही कंपनियों में शुमार हो गई है। फाइजर ने अमेरिका के लिए दस करोड़ खुराक तैयार करने के लिए अमेरिकी सरकार से दो अरब डॉलर का समझौता भी किया है। जॉनसन एंड जॉनसन का अंतिम परीक्षण सितंबर से अमेरिकी pharma company Johnson and Johnson की टीके के तीसरे चरण का परीक्षण सितंबर से शुरू होगा। कंपनी एक सौ अस्सी जगहों पर अठारह साल से ज्यादा उम्र के साठ हजार लोगों पर टीके का ट्रायल करेगी। कंपनी के मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार डॉक्टर पॉल का कहना है कि हम निश्चित समय सीमा पर परीक्षण पूरे करेंगे। रूस चालीस हजार परीक्षण शुरू करेगा। रूस के Gamaleya research institute Sputnik V टीके के तीसरे चरण का परीक्षण चालीस हजार वॉलंटियर पर करेगा। हालांकि उसने पहले ही सितंबर से टीके के उत्पादन का निर्णय कर लिया है। शुरुआती दौर में स्वास्थ्य कर्मियों के बाद जनवरी से आम जनता में टीकाकरण शुरू होगा। संस्थान के उप निदेशक डॉक्टर डेनिस लोगनोव ने कहा कि इससे हम टीके की प्रतिरोधी क्षमता का आकलन कर पाएंगे। अमेरिका में ऑपरेशन वॉर्प स्पीड। अमेरिकी सरकार ने ऑपरेशन वॉर्प स्पीड के तहत छह से ज्यादा कंपनियों से टीके की करीब डेढ़ अरब खुराक पाने का समझौता किया है। इस पर उसने ग्यारह अरब डॉलर खर्च किए हैं। इनमें एस्ट्राजेनेका, मॉडर्ना, जेनडजी शामिल हैं। साल के अंत तक कहाँ कितने टीके बनेंगे? दस करोड़ टीके तैयार कर लेगी फाइजर बायोएनटेक। साल के अंत तक तीस करोड़ वैक्सीन तैयार कर सकती है। सीरम दिसंबर तक दस से पंद्रह करोड़ टीके तैयार कर लेगी। मॉडर्ना साल के अंत तक पचास लाख से एक करोड़ टीके प्रतिमाह। रूस का गमेलिया संस्थान शून्य एक से शून्य तीन करोड़ खुराक प्रतिमाह तैयार करेगी। चीन की कैंसिनो सिनोवैक दिसंबर तक प्रतिमाह तीन करोड़ डोज तैयार करेगी। विवाद। अमेरिका में चुनाव से पहले टीके बनाने पर घमासान। अमेरिका में चार नवंबर के चुनाव से पहले टीका तैयार करने की राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की मुहिम को लेकर घमासान मच गया है। टीके को मंजूरी देने वाली food and drug administration F D A के अधिकारियों ने कहा है कि अगर क्षमता का आकलन किए बिना रबर स्टाम्प की तरह वैक्सीन को हरी झंडी दी गई वे इस्तीफा दे देंगे। ट्रंप खुद कह चुके हैं कि तीन नवंबर को चुनाव के पहले टीका आ सकता है। एफ के centre of biologics evaluation and research के निदेशक पीटर मार्क्स ने शुक्रवार को खुले तौर पर यह धमकी दी। पिछले हफ्ते तमाम सरकारी अधिकारियों, दवा कंपनियों के सीईओ और चिकित्सा क्षेत्र के विशेषज्ञों ने चिंता जताई थी कि रूस की तरह अमेरिका में भी मानकों की धज्जियां उड़ाते हुए टीके को मंजूरी की आशंका है। ये सभी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के वैक्सीन कार्य समूह में शामिल हैं, जिन पर टीका बनाने का दारोमदार है। विशेषज्ञों ने आशंका जताई है कि चुनाव में लाभ के लिए ट्रंप प्रशासन एफडीए पर दबाव बना रहा है कि नवंबर के पहले किसी न किसी टीके को मंजूरी मिल जाए, फिर चाहे क्लिनिकल ट्रायल पूरे हो या नहीं। मार्क्स ने कहा कि असुरक्षित और बेअसर टीके को बिना वैज्ञानिक परीक्षणों के उतारा गया तो वे पद छोड़ने में एक पल की देरी भी नहीं करेंगे। स्वास्थ्य विभाग में सहायक सचिव माइकल कैपुटो ने भी कहा कि वैक्सीन को लेकर राजनीतिक दबाव एफडीए की अहमियत को गिराएगा, जो विश्व में प्रतिष्ठित है। वॉलंटियर को नुकसान पर दावे का दस फीसदी ही मिला। अमेरिका में टीके के परीक्षण में जिन वॉलंटियर की सेहत को नुकसान पहुंचा, उन्हें दावे की रकम का महज दस फीसदी ही भुगतान किया गया। अमेरिकी स्वास्थ्य विभाग के अधीन टीके के मानव परीक्षणों पर नुकसान नजर रखने वाली संस्था सी आई सी पी ने ये खुलासा किया है। अमेरिका में चल रहे सोलह टीकों के परीक्षण से शारीरिक दुष्प्रभाव झेलने वाले स्वयंसेवकों ने सरकार से ये मुआवजा मांगा था। हालांकि ये स्पष्ट नहीं है कि कोरोना का टीका इसमें शामिल है या नहीं। बिना मंजूरी वैक्सीन देने पर घिरा चीन। पापुआ न्यू गिनी में एक चीनी खनन कंपनी ने दावा किया कि कोविड के टीके के परीक्षण में उसके कर्मचारियों में प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो गई है। इस खुलासे के बाद देश के स्वास्थ्य मंत्री पापुआ जेल्टावोंग ने कहा कि उनका विभाग रामुनेको मैनेजमेंट कंपनी के दावों की जांच कर रहा है। उन्होंने कहा कि देश में कोविड उन्नीस टीके के परीक्षण पर प्रतिबंध है। इस बारे में चीन से जवाब मांगा जाएगा। चीन के अड़तालीस कर्मचारियों को दस अगस्त को कोरोना वायरस का टीका दिया गया है।